Chanakya IAS academy current affairs में आप सभी का स्वागत है। हम बात करने वाले हैं Nipah virus के बारे में। Kerala के Kozhikode में Nipah virus से दो लोगों की मौत के बाद तीन और जिले कन्नूर, वायनाड और मलप्पुरम में अलर्ट जारी किया गया है। वर्तमान स्थिति की अगर बात करें तो यहाँ की सात ग्राम पंचायतों को कंटेनमेंट जोन बनाया गया है। कंटेनमेंट जोन वाले इलाकों और अस्पतालों में मास्क पहनना अनिवार्य कर दिया गया है। वहीं कर्नाटक के दक्षिण कन्नड़ जिले में भी अलर्ट जारी किया गया है। Kozhikode के जिला अधिकारी ने सात पंचायतों में सभी एजुकेशनल इंस्टीट्यूट, आंगनबाड़ी केंद्र, बैंक और सरकारी संस्थानों को बंद करने का आदेश दिया है। सुबह सात से शाम पाँच बजे तक सिर्फ दवाइयाँ और ज़रूरी चीज़ों की दुकानें ही खोलने की परमिशन दी गई है। इससे पहले Kerala के Kozhikode और मलप्पुरम जिले में 2018 में Nipah virus से 17 लोगों की मृत्यु हो गई थी। इसके अतिरिक्त Nipah virus का मामला 2019 में कोची में भी सामने आया था। वहीं 2021 में भी Kozhikode में Nipah virus का एक केस मिला था। अब हम बात करेंगे कि Nipah virus फैलता कैसे है, इसके कारण क्या होते हैं। Nipah virus चमगादड़ और सुअर जैसे जानवरों से इंसानों में फैल सकता है। इस बीमारी से मरने वालों की दर बहुत ज़्यादा है। अब तक इसका कोई ट्रीटमेंट या टीका उपलब्ध नहीं है। ये एक किस्म का जूनोटिक वायरस है। जूनोटिक वायरस उसे कहते हैं जो जानवरों से इंसानों में या इंसानों से जानवरों में फैलता है। यह पहली बार नहीं है जब इंसानों में किसी बीमारी का कारण चमगादड़ की वजह से है। यह कई तरह के वायरस का वाहक रहा है जो पहले भी साबित हो चुका है। चमगादड़ की कुछ प्रजातियां रेबीज, इबोला और Nipah virus की भी वाहक रही हैं। Nipah virus के लक्षणों की अगर बात करें तो Nipah virus सिर्फ जानवरों से नहीं बल्कि एक संक्रमित व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में भी फैलता है। डब्ल्यू एच ओ की माने तो Nipah virus से संक्रमित होने वाले मरीजों में वायरल फीवर होने के साथ सिर दर्द, उल्टी जैसा लगना, सांस लेने में तकलीफ और चक्कर आने जैसे लक्षण दिखते हैं। अगर ये लक्षण एक या दो हफ्ते तक रहते हैं तो डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए। अब हम बात करेंगे Nipah के पहले मामले के बारे में। डब्ल्यू एच ओ अर्थात विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार उन्नीस सौ अट्ठानवे में मलेशिया के सुंगई Nipah गांव में पहली बार Nipah virus का पता चला था। इसी गांव के नाम पर इसका नाम Nipah पड़ा। तब सुअर पालने वाले किसान इस वायरस से संक्रमित मिले थे। मलेशिया मामले की रिपोर्ट के अनुसार पालतू जानवरों जैसे कुत्ते, बिल्ली, बकरी, घोड़े से भी इन्फेक्शन फैलने के मामले सामने आए थे। मलेशिया में Nipah virus सामने आने के बाद उसी साल इस वायरस का पता सिंगापुर में भी चला था। इसके बाद 2001 में बांग्लादेश में भी इस वायरस से संक्रमित मरीज मिले थे। कुछ वक्त बाद बांग्लादेश से जुड़ी भारतीय सीमा के आसपास भी Nipah virus के मरीज मिलने लगे। इसके साथ ही आज का हमारा ये विषय यहीं पर समाप्त होता है। हम फिर मिलेंगे एक नए विषय के साथ। आप हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद। Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.